दूसरे मैक में भी यादफ जी के लड़ाकों ने किया कमाल मैदान पर बैटिंग और बॉलिंग ने दिखा कमाल लगातार दूसरे बुकाबली में कंगारू को थोया बड़े स्कोर के आगे आउस्ट्रेलिया ही बल्ले बाजू ने आपक होया इशान किशन, गेशश्वी, जैस्वाल और रिंकू ने कंगारू गेंद बाजो की जम कर लिखावर कंगारू टीम को कर दिया तितर बितर सिरीज में टीम इंडिया ने दो शुनी के लिए बढ़त इंडियन बल्ले बाजों ने कंगारू बोलिंग पर जम कर लगाई चपत भारत और आउस्ट्रेलिया के बीच खेले के दूसरे टीट्वेंटी मुकाबले में भी सूरिया के लड़ाकों का विज़ाई अभियान जारी है तिरुवनंत पुरम के ग्रीन फिल्ल इंटरनाशनल स्टेडियम में खेले के मुकाबले में टॉस हार कर पहले बैटिंग करते वे टीम इंडिया ने 20 ओवर में चार विकेट पर 235 रनों का पहाड खड़ा कर दिया जो T20 इंटरनाशनल में में इन ब्लू का आस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे बड़ा टोटल रहा टीम के लिए गाइकवाड ने 58 रनों के सबसे बड़ी पारी खेली वहीं तूफानी अंदास में खेलते वे ये शश्वी जैस्वान ने 200 के उपर के स्ट्राइक रेट से अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की वहीं इशान किशन ने भी धुआधार अंदास में अपनी हाफ सेंचुरी जड़ी आखिर में रिंकू सिंग का जलवा देखने को मिला उन्होंने 350 के स्ट्राइक रेट से धुआ अधार बैटिंग का तड़का लगाया और महस 9 गेंदों पर 31 रनों की पारी खेले और स्कोर को 235 रनों तक पहुँचा दिया इसके लावा कप्तान सुरिकुमार यादव ने भी 13 रनों की पारी खेली खुल मिलाकर कहा जाए तो दिरवनंत पुरम के मैदान पर कंगारू बोलर्स का बहुती बोरा दिन रहा सभी गेंद बाजों को इंडियन बले बाजों ने जम कर धोया और मैदान के हर तरफ चौके छकों की बारिश कर दी स्पिनर ग्लेन मैक्सवल ने दो ओवर में 38 रन खर्चे इसके लावा सीन एबॉट ने 3 ओवर में 56 रन लुटाए एडम जमपा ने 4 ओवर में 33 और तनवीज सांगा ने 4 ओवर में 34 रन दिये इस बीच नातर नेलिस टीम के लिए सफल गेंद बाज साबित हुए जिन्होंने 3 विकेट जट गे इस दोरान उन्होंने 4 ओवर में 45 रन उटा दिये वही मारकस टोईनीस को एक विकेट हासिल हुआ 236 रनों के पाल का पीछा करने उत्री आस्ट्रेलियाई टीम कहा जाए तो रनों के पाल में दब कर रह गई पहले मैथ्यू ने गलत शॉट खेल कर अपना विकेट गवा दिया वो फिर से बिष्णोई की गेंद पर क्लीन बोल्ट हो गया लेकिन वो भी मैज 12 रनों पर चलते बने उनका शिकार अक्षर पटेल लिकिया है इसके लावाज टीम स्मित भी रनों की स्पीड को तेज करने के चक्कर में प्रसिद्ध कृष्णा के शिकार बन बैठे है वो मैज 19 रन ही बना सके टीम इंडिया ने रन ही इतने बना लिये थे कि कंगारू बलेबासों के पास अटाक करने का कोई चारा ही नहीं बचाता है और एक के बाद एक बलेबास फेल होते गए और उनकी मनजिल पवेलियन ही साबित हुई और सूरिया के लडाकों ने इस तरह दूसरे T20 मैच पर अपना कभजा कर लिया है इंडिया वसेस आस्ट्रेलिया T20 सीरीज के दूसरे मुकाबले का नतीजा आपको कैसा लगा टीम इंडिया के आज की परफॉर्मेंस पर आप अपनी क्या राय रखना चाहते हैं आप हमें अपनी राय कॉमेंट में जरूर बताएं सूरिया की कप्तानी में क्या टीम T20 में घंडे का लेगे क्या उनकी कप्तानी सफल रहेगे आप अपनी राय इस पर भी हमें कमेंट में बता सकते T20 सीरीज और क्रिकेट से जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट्स और खबरों के लिए आप देखते रहें ये भारत पॉजिटेब फेस्बुक पर अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को ज़रूर लाइक और फालो कर ले यूट्यूब पर अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले पास ही लगे बेल आइकन के बटन को दबा दे ताकि इस तरह के इंटरस्टिंग और अपडेट से जुलिवी वीडियो आपके फोन में आपको नोटिफिकेशन के जरीए मिलती रहे बिले रिपोर्ट भारत पॉजिटेब